वेलकम टू सुकला इडी पॉइंट आप सभी का स्वागत है आपके पर यूटूब चैनल सुकला इडी पॉइंट में मैं सियम सुकला आप सभी दोस्तों का हारदिक स्वागत करता हूँ दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगी B.F.A.S.T.E.R. के इंगलिस लिटरेचर के पेपर वरन अर्थफपोटरि के सले बश के बारे में और जाने के अखिरकार इंगलिस लिटरेचर में किस प्रकार का पैटरन पूछा आता है और क्या से प्रशनदिक मातरा में आपकी पूछ़े जाएंगी तो कुछ आपके पाठे क्रम में जो रचनाय संकलित हैं और वो कभी कौन-कौन से हैं तो उनके बारे में भी हमको जानना पढ़ेगा इस वीडियो के दरगत इंगलिस literature की बात करेंगे जैयर सी बात है आपको यहां पर जो हें इंगलिस literature से समद्धिती ही कभी और उनकी रचनाय आपको देखने को मिलेंगी maximum marks जो होगे आपके 100 number के question pe avo आते हैं objective में क्राश्ण होगे model paper लाने कर भी में परियास करूंगा जल्दी आपके सामने model paper में लाऊंगा ध्यान रखेंगे मेरे प्यारा दोस्तों BA part 2, sorry BA part 1 में जो आपका second part होता है अर्थात paper 2 जो होता है paper 2 में आपको functional English के बारे में जानकारी मिलेगी functional English के बारे में हम paper 2 में पढ़ते हैं जिसके अंतरगत हम इंगलिस में बात करें तो comprehensive हो गया supporting errors हो गई जो है sentences जो बहुत सारे होते हो उसके बारे में जानना होगा इसी प्रकार से आप जो है जो है और जैसे की मैं बात करूँ exchange क्या होता है exchange pattern क्या होता है rhyming scheme जो होती वा क्या होती है और उसके अन्य प्रोसोडी क्या होती है जो है उसके बाद में आपका जो है transformation क्या है इसी प्रकार से नरेशन, synonyms, synonyms, one word substitution, idioms, phrases और figure of speech इत्यादी के बारे में हमको जानना होता है साथ ही learning English जो है second language इस प्रकार से हम इन सभी मुद्दों को second paper में देखेंगे और second paper में हम syllabus जल्दी आपके सामने अप्रोड करने का प्रियास करेंगे paper one के syllabus में आज की बीडियो में हम चर्चा करेंगे जाने के कहां से प्रशन एक्जाम में पूछा जाता है मेरी प्यारे दोस्तों और साथी साथ यहां भी जानने का प्रियास करेंगे syllabus में क्या-क्या वडित है देखेंगा मेरी प्यार दोस्तों आपके सामने यहां पर syllabus जो है यहां पर आ चुका है syllabus जब भी आपके सामने नजर आ रहा मलब की आबाज रहा होगा और यहां से जब भी प्रशन पूछे जाएंगे तो कहीं न कहीं पर जितने भी आपके दस जो लेखक हैं उन दस लेखके के बारे में प्रशन पूछा आता है साथी साथ एक जो कुछ अगला मैं बताऊं तो एक इंट्रोडेक्शन पार्ट से पुछा ते इसमें जैसे की पूछ लिया गया हाट जो है लेरिक क्या होती है तो अपस में बाता सकते हैं आसाथ जो है पीसेस आप पॉर्टिक कॉम जो है कम पोजीशन को हम क्या कहते हैं लेरिक कहते हैं इसी प्रकार से लेरिक पॉट्री लोगों ने कही न कही पर लेरिक जो है जो सब्द है उसका उद्गम हुआ कहां से एसेंट ग्रीक से हुआ है ध्यान रखेंगे तो इन सभी मुद्दों को भी हम समझने का प्रियास करेंगे जब मॉडल पेपर हम समझेंगे आए बात कर लेते हैं यह उनिट वन में किस प्रका करने का प्रियास करेंगे अमलब प्रस्तुत करने का चुकि आप लोगों के लिए ही मैं हूँ और आप लोगों से मैं हूँ तो आप लोगों के जो रिक्वार्मेंट होती हुआ हम मैं पूरा करवाने का प्रियास करता हूं आए बात करते हैं यूनिट वन आपका जो प्रश यहाँ पर जो है नाम है इनके रचना का नाम है इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे आने बाले समय में नेक्स्ट हैं आपके मेरे प्यार दोस्तों बिलियम सेक्सपियर इनको कौन नहीं जानता अगर जो नहीं जानता तो इंगलिस लिटरेचर जो है लगभग नहीं पढ़ना चाहिए जैसे हिंदी में बात करूँ मैं तो हिंदी में आपके मेरे प्यार दोस्तों अगर प्राचीन में बात करूँ तो जो लगभग जो तुलसीदाजी जैसे हैं तो तुलसीदाजी हिंदी साहते के परपग्य है इसे प्रकार से Hindii साहित में जैसे रामचसुक्राजी का स्थान है या फिर इसी प्रकार से जो बड़े बड़े साहितेकार है उनका स्थान है ठीक उसी प्रकार से हिंगे में बिलियम सक्सेथ का स्थान है ध्यार नखेंगे asking me Claire मेरे प्यार दोस्तों कि परकार से पीलिंग उसके होती है इसके बारे में इस पर्टरीstadt के बारे में बताए गया है तो यह परकार से क्या हिनकी रचना के से की जाउन मिल्टन ने बड़े ही अच्छे धंग से इसको प्रसुत कि आपने इंटर में इसको पढ़ा होगा जए नेक्ट थे मेरे प्यार दोस्तों अलेक्जंडर पोप क्या है अलेक्जंडर पोप वैसे अनमें इनका आपकी पाठेकरम में 3 शेकंड वाला और लाइनस आपकी मैं एक से 25 लाइनस के बीच में जो है इसमें आपसे आपके पाठे करमे मलब की एक सी लेकर के 25 लाइन के बीट की जो रचना है वह है अलगजंडर पोप के आपके पाठे करमे संकलत है यससे अन मैंड पर इन्हों ने लिखा था और एपी साइट जो है आपका मेरी प्याने दोस्तों सेकंड में है ओके तो आपके सरग लज्जा सरग आप या फिर आपने हिंदी में पढ़ा होगा सरद्धा मनू तो उसमें आपने पढ़ा होगा लज्जा सरग जो है सरद्धा सरग और इसके आपने यह सरग आपने पढ़ा तो इसी प्रकार से इनकी भी रचनाव में ऐसे जो है तो उसी एपी साइट कुछ संक्लित है या फिर पद्मावत से कुछ अंश है तो ऐसे नोगों भी होता है ओ、 कि आगे देखते हैं मेरी प्यार दोस्तों आगे है आप में यूनिट KU यूनिट Two से आपका पाचवे नमबर मेरी प्यार दोस्तों जो आपके पाथे करम में आपके संक्रित है मेरी प्यार दोस्तों उनका नाम क्या क्या है पहली रचना है इनकी the words is too much with us क्या the words is too much with us यहां पर देखिएगा यह देखिए यहां पर लिखा है the words is too much with us यह आपके पाठे करम में है और दूसरी रचना इनकी जो है मेरी प्यारे दोस्तों दूसरी रिचना का नाम है आपका The Solitary Reaper क्या नाम है The Solitary Reaper इन दूसरी रिचना का नाम है इन समी के बारे में हम जो है इन से जो प्रस्न पोच्छा आते हैं मौर्णल पेपर में देने का प्रियास करूँगा और बताएंगे उसमें आगे देखते हैं अगले जो है आपके पाठे करम में संकलित है 6 नंबर पे देखिए उनका नाम है आपका PB Selly क्या नाम है PB Selly तो PB Selly है इनकी जो रचना है आपके पाठे करम में है मेरे प्यारे दोस्तों 2 A Sky Lark क्या 2 A Sky Lark इनकी एक रचना है वह आपके पाठे करम में संकलित है तुआ इसकाई लार्क जो है या एक प्रकार से इनकी रचना किसकी पीबी सेले की या आपके पाठे करम में संकली थंद्यक्ष्ट है मेरे प्यार दोस्तों सेबा नंबर जॉन कीट्स क्या नाम है इनका कभी का आपके जॉन कीट्स नाम है और इनकी जो रचना है आपके पाठे करम में है वहाँ देखे दो इनकी भी है उसमें आपका पहली रचना इनकी है ऑन फर्स्ट लुकिंग की इनको कहीं कहीं पर नाम है तो जैंकी रचना है और दूसरी इनकी रचना है आपके पाठे करम में ऊड़ जो है अब्यार दोस्तों आगे मढ़ते हैं और मुद्दो को हम समझने का प्रियास है है अब जो है एकही Piece22 हो गया है कै ऊज़ज गया काही तीन में प्रबेश करते हैं काही टीन में आते हैं मेरे पैर दोँस्तों इसमें 8 8 9 और 10 यह 10 जो है लेका कापके काहीट nervous है मैं सेंकलित H weill टेनि सउन की इनका पूरा नाम है Alfred Lord Tenison और टेनि सवनकी जो एक रचना आपके पाठ़ कर्म में वह संक्लित थे मेरे प्यार दोस्तों क्या नाम है उसका Ulysses क्या नाम है Ulysses तो Ulysses इनकी जो है रचना है कि इसकी आल फ्रेड लॉड जो है तेनी संकी या आपके पाठे करम में है अगला है मेरी प्यार दोस्तों रॉबर्ट जो है क्या नाम है इनका ब्रोवनिंग तो रॉबर्ट ब्रोवनिंग इनकी जो दो रचना है आपके पाठे करम में संकलित है माई लाश्ट जो है यहाक लिखा है यहाँ पर देखिये डूचेस तो डुचेस या फेडूचेस आप डुचेस आप दो भी बोल सकते हैं तो डुचेस इसको आप बोलेंगे और दूसरी है आपका मेरी प्यार दोस्तों उसका नाम है प्रोस्पाइस किसकी है लॉबर्ट ब्रोबिंग की है लॉबर्ट ब्रोबिंग की दो रचना है आपके पाठे करम में है दो जो है कविताएं हैं पोट्रीज है माई लाश्ट जो है डचेस और उसके बाद में प्रो स्पाइस ओके ध्यार नेखेंगे टेन देखते हैं मेरी पैर दोस्तों दसमें हैं आपके मेरी पैर दोस्तों मैथ्यू इनका नाम है मैथ्यू और नॉल्ड तो मैथ्यू और नॉल्ड की जो है एक रचना आपके पाठे कर इसी प्रकार से इंट्रोडेक्शन से भी कुछ प्रस्ण एक्जाम में आपसे पूचे आते हैं जैसे आपसे पूच लिया कि कि ओड़ी मतलब कि कहां से उदद्र हुआ है का तो आप बताएंगे की ओड़ का जो मलब की उदद्र हुआ है रोम से हुआ है इसी प्रकार से और भी तमाम सारी चीज़े आपसे जो पुछेंगा कि एक प्रकार से दिलेort उध ठीक कहां से उतपन हुई है तो asian degree कसे मिरी है आपको इसी परकार से आपसे पूछे कि आपसे सारे होगे जो की आपसे पूल सकता है तो वह सारे के सारे प intelligent में आने वाले समय में आपको बताने का प्रियास करूँना आपके पूछे कि how many types of odds आर आपके पार करके जो odds होता होता है तो ओट्स दो परकार का होता है मेरे प्यार दोस्तों ओके ध्यान रखेंगे तो ऐसे आप से पुछेगा ध्यान रखेंगे अगर आप से पूछे basically how many kinds of poetry in English literature बलब English literature में आगर मूल भूत देखें आधार भूत चीजों को बारे में चमझे तो उसमें कितनी आपकी जो है बिधाएं या फिर कितनी प्रकार की poetry होती है तो दस प्रकार की आपकी poetry English literature में आपको जन्दरी देखने को मिल जाएंगी तो यह सारे के सारे मुद्देजों होंगे हम आने वाले समय में उसको उस पर discussion करते रहेंगे मेरे पैरे दोस्तों साथी तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो उसको लाइक कर दीजिए अगर चैनल पर नए है मेरे पैरे दोस्तों तो उसको भी subscribe कर दीजिए और सभी लोगों के पास यह वीडियो सेयर कर दीए ताकि सभी लोग हम से जोड़ सके और अपनी तयारी अच्छी से रूप से कर सके मैरे पैरे दोस्त चले आगे बढ़ते हैं यहाँ पर मैं कभी-कभी आपसे exam में और भी चीज़े पूछिया सकती है आपसे पूछले कि how many kinds आप जो है सटायर आर तो सटायर की जो है मलब कि या सटायर या सटायर की जो है कितनी कटगरी होती है दो कटगरी होती है उसकी इस सभी मुद्दों पर भी हम चर्चा करेंगे आने वाले समय में तो बस आपको क्या करना इस वीडियो को जादा से दर लाइक करके सेर कर देना है ताकि मोटिवेट हूँ और मैं इस पर गहनता से अध्यन करूँ और आपकी अंग्रेजी संब्दी जितने भी मुद्दे हैं जितने भी प्रसन आपके exam में पूछे गए हैं